हेलो फ्रेंड्स, आज कुछ हम नया जानते हैं हमारे इस चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी कि medicines जो आती हैं डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में आती हैं, कुछ एम्प्यूल्स और कुछ वायल फॉर्म में आती हैं, जिनको कि हमारी बॉडी के अंदर देने के लिए हमें एक syringe की ज़रूरत पड़ती है और वो डिफरेंट डिफरेंट रूट्स के ज़रिए दिए जा दिए जाती हैं, जिसके लिए हमें इस चीज़ की knowledge होना बहुत ज़रूरी है। हमें उस टाइम पे कौन सी syringe, कौन से नंबर की needle और कौन सी टाइप की syringe हमें यूज़ करनी है, जो मैं आज आपको इस, इस अपनी इस लेक्चर में बताऊंगी। सबसे पहले मैं हम डिस्कस करेंगे पार्ट्स ऑफ syringe, जिसमें कि आप इस पिक्चर को देख रहे हैं। हम ये ब्लैक वाले पार्ट पे आइए, जो बिल्कुल ये टिप पे है, इसको हम बोलेंगे फ्लूइड पाथवे। It means कि यहाँ से जो आपका मेडिकेशन है वो यहाँ से needle के needle में इंसर्ट होगा और हमारी बॉडी में जाएगा। और ये ब्लैक पार्ट जो यहाँ पे रोटेटिंग है, इसमें एक स्क्रू टाइप का होता है जिसके अंदर हमारी needle जो है फिक्स होती है, that is called screw lock. Then ये these lines जो हमें बैरल के ऊपर ये जो लाइन स्केलिंग टाइप दिख रही है, ये हमारी सीसी और एमएल में आती है, जिसमें हम अपनी मेडिकेशन को मेजर कर सकते हैं कि हमें उस मेडिकेशन को 1 ml, 2 ml, 3 ml या कितना भी देना है। This is called plunger, जिससे हम पुश हम पुश और आउट करते हैं medicine को, और जिसके कि हमें कुछ फिल करना है medicine तो हम बैक साइड में पुश करेंगे और medicine प्लंजर से पुश आउट होगी, और एयर बबल्स को रिमूव करना है तो पुश करेंगे। और ये जो लास्ट में जो आप दिख रहा है ये है थंब रेस्ट, जिसके ऊपर हम अपने थंब से इसको प्रेशर बनाएंगे और ये इनसाइड आएगा और थंब से ही इसको बाहर को पुश करेंगे, then ये प्लंजर आउटसाइड आएगा। This is ये जो सेंटर में ये रोटेटिंग रोल है, this is a finger flange, जिसके ऊपर हम अपनी फिंगर को होल्ड कर सकते हैं ताकि हम आराम से इसको पुल कर पाए। नेक्स्ट आ जाएगा needles के पार्ट। ये जो प्लास्टिक वाला पार्ट आप ऊपर वाला देख रहे हैं इसको बोलते हैं हब। एंड the next जो मिडल ऑफ the needle है this is called shaft. और टिप में हम जाएंगे उसमें दो पार्ट हैं, जो बिल्कुल ऊपर का पार्ट होगा जहां से कि स्लांटिंग टिप स्टार्ट होती है, इसे कॉल्ड बेवल, और बिल्कुल टिप को हम बोलेंगे ल्यूमन। और ये जो आप देख रहे हैं this is needle protective cover. Next हम डिस्कस करेंगे types of syringe tips. जो syringe की टिप होती है उसके कितने types होते हैं, जो कि बेसिकली फाइव types होते हैं। सबसे पहला है परमानेंटली अटैच्ड, जिसमें कि जो needle है परमानेंटली अटैच होती है syringe के साथ, जो प्री फिल्ड इंजेक्शंस में देखी जाती है। Second is Luer lock tip. इसमें लॉकिंग फिट सिस्टम होता है, एक स्क्रू होता है जिसके अंदर की आप रोटेट वाइज जो है अपनी needle को फिक्स करेंगे और एंटी रोटेट वाइज अपनी needle को आउट कर सकते हैं। Third one is Luer slip tip, जिसमें कि फ्रिक्शन फिट कनेक्शन होता है, इसमें इसकी आप स्लिप करके needle को उसके ऊपर फिट कर सकते हैं और पुश करके needle को आउट कर सकते हैं।
फोर्थ इज एसेंट्रिक टिप, जो कि ऑफ सेंटर टिप है, जो कि सेंटर में नहीं है, बिल्कुल ऑफ सेंटर देखी जाती है, परमानेंटली फॉर इंजेक्शंस के लिए यूज होती है, जो हमें वेन में देने होते हैं, क्योंकि उसमें जो है उस 15 टू 25 डिग्री एंगल बहुत ही इजीली इस टिप्स के साथ बन जाता है। फिफ्थ इज कैथेटर टिप, इसमें लॉन्गर स्लिप टिप, आपको एक लॉन्गर टिप देखी जा रही, देखने को मिल रही है इसमें, जो कि मेनली इरिगेशन या किसी भी medical ट्यूबिंग में यूज, यूज होती है, जो कि ज़्यादातर जो है कैथराइजेशन में या फिर राइल्स ट्यूब फीडिंग में इस ट्यूब का यूज़ किया जाता है। चलिए अब हम देखते हैं कि जब भी किसी syringe को सिलेक्शन करना है तो वहाँ पे तीन मेन पैरामीटर्स कौन से हैं, हमें क्या चीज़ देखनी पड़ती है, किस चीज़ में कौन सा, कौन सी needle यूज़ होगी। जैसे कि मेन तीन पॉइंट है गॉज, लेंथ और साइट ऑफ इंजेक्शन। उसमें हमें डिफरेंट डिफरेंट गॉजेस की syringe होगी, उसमें हमें पता होना चाहिए कि इस सर्जरी में इस गॉज की syringe यूज़ होगी, जो कि बहुत मेन इंपॉर्टेंट टाइप है। आपको उसका कलर, उसका साइज, उसका डायमीटर पता होना चाहिए। जैसे कि 14 गॉज की जो syringe है उसका कलर ऑलिव कलर में आएगा, उसका आउटर डायमीटर 0.72 इंचेस का होता है और वो मेनली जो आर्थ्रो कैथेटराइजेशन और हिप आर्थ्रोस्कोपी की सर्जरीज में, आईसीयूज में वहाँ पे यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसका डायमीटर लार्ज है और वहाँ पे फ्लो रेट हमें ज़्यादा चाहिए। And the 15 gauge is in amber colour, उसका आउटर डायमीटर है 0.65 इंचेस, जो कि intramuscular, subcutaneous and other type of injections में नॉर्मली यूज किया जाता है। 16 गॉज जो मेनली आएगा आपका ग्रे कलर में, उसका आउटर डायमीटर 0.64 इंचेस होता है, जो यूज किया जाता है आईसीयू में और ब्लड डोनेशन में। इसमें blood flow, blood flow thick, thick fluid जो है नॉर्मली फ्लो हो जाएगा। 18 गॉज जो needle आएगी वो ग्रीन कलर की होगी, उसका आउटर डायमीटर 0.50 इंचेस होगा, जो कि फास्टर ब्लड फ्लो रेट देगा और ब्लड डोनेशन यूनिट्स में इजीली आपको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट इज 20 गॉज जो कि पिंक कलर में आएगा, जिसका आउटर डायमीटर 0.36 इंचेस होगा, जो कि इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन और इंट्रावेनस में यूज किया जाता है। 21 गॉज जो है पर्पल कलर में आएगा, उसका आउटर डायमीटर 0.33 इंचेस होगा, जो रूटीन ब्लड ड्रॉ जो कि लेबोरेटरीज में ब्लड कलेक्शन यूनिट्स के टाइम पे, वेनी पंचर्स के टाइम पे आप यूज कर सकते हैं। 22 गॉज बहुत ही नॉर्मली नॉर्मल सिचुएशंस में आप नॉर्मली इसको यूज में देखेंगे, ब्लू कलर में आएगा, जो रूटीन ब्लड कलेक्शन और शॉर्ट टर्म, कोई भी शॉर्ट टर्म में आईवी इंजेक्शन देना है तो उसमें आप ब्लू कलर के needle का सिलेक्शन करेंगे। 23 गॉज जो होता है ऑरेंज कलर में आता है, उसका आउटर डायमीटर 0.25 इंचेस होता है। जब किसी की वेन बहुत ही ज़्यादा नैरो हो, एवरेज वेन से भी ज़्यादा नैरो हो ड्यू टू एज फैक्टर और एनी अदर फैक्टर, तो आप उस टाइम पे 23 गॉज का यूज़ कर सकते हैं।
25 गॉज जो कि रेड कलर में आता है उसका आउटर डायमीटर 0.20 इंचेस होता है, जो कि नॉर्मली इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस में यूज किया जाता है। 27 गॉज जो कि वाइट कलर में आएगा उसका आउटर डायमीटर जो है 0.16 इंची, जो कि बहुत ही थिन है और वो वेरी स्मॉल वेन्स में और एनेस्थेटिया इंजेक्शन किसी को भी रीढ़ की हड्डी में या फिर आपको नी में इस टाइप में जो भी बोन के अंदर इंजेक्शन देना है तो उस टाइम पे आप 27 गॉज needle का यूज करेंगे। Let's know about 13 type of different syringes. The first one is insulin syringe, जिसमें कि परमानेंट फिक्स needle है, जो कि आपको मैंने टिप सेक्शन में समझाया है। इस पे परमानेंट फिक्स needle है जो कि 0.5, 0.3 एंड 1 ml की साइज में अवेलेबल होती है, जो कि डायबिटिक इंसुलिन इंजेक्शन जो सबक्यूटेनियस इंजेक्शन देने के लिए यूज की जाती है। Second one is tuberculin syringe, जिसमें कि ल्यूअर लॉक सिस्टम है। इसकी tip luer lock system type है जो कि 5 ml तक अवेलेबल है और ट्यूबरकुलोसिस टेस्टिंग में यूज की जाती है। स्टैंडर्ड जो हाइपोथर्मिक needle है जो 3 ml और 5 ml size में अवेलेबल होती है, जो जनरल मेडिकेशन डिलीवरी देने के लिए यूज की जाती है। Then the next is safety syringe, जिसमें कि आप पिक्चर में देख रहे हैं सेफ्टी syringe. इस syringe में built in mechanism, safety mechanism होता है, जिसकी वजह से needle और स्टिक की इंजरी जो हेल्थ केयर वर्कर को ना हो। और second is pre filled syringe. Pre filled syringe में ऑलरेडी जो मेडिकेशन है वो प्री फिल्ड होती है, ताकि हम किसी भी मेडिकेशन में कोई डिले ना हो उसको देते time. The next is auto disable syringe. Auto disable syringe में ऑटो लॉकिंग सिस्टम है जो कि रीयूज होने के लिए प्रिवेंट करता है। इसमें एक ऑटो लॉकिंग सिस्टम है, इसमें एक ऐसा मैकेनिज्म फिक्स होता है कि एक बार अगर इंजेक्शन हमने किसी पेशेंट को दे दिया तो उसमें अपने आप ही उस मैकेनिज्म से वो प्लंजर को लॉक कर देगा और वो दोबारा रीयूज नहीं हो, नहीं हो पाएगी। ये मेनली इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स में यूज़ की जाती है। The next is glass syringe, जो कि मेनली बायोलॉजिकल एप्लीकेशन और medical एप्लीकेशंस में यूज़ की जाती है। इसको mainly critical care of the patient वहाँ पे यूज़ किया जाता है। आईसीयू और क्रिटिकल आईसीयू यूनिट्स में इसको मेनली यूज़ किया जाता है ताकि इन्फेक्शन से पेशेंट को सेव किया जा सके। The next is biological plastic, ये कि वन टाइम मेडिकेशन और फ्लूइड डिलीवरी के टाइम में यूज़ की जाती है, जिसमें कि आप टिप देख रहे हैं स्लिप टाइप की है, नॉर्मल पेशेंट्स में यूज़ की जाती है, जो कि 60 ml तक अवेलेबल है। ल्यूअर स्लिप syringe जो कि 2 ml तक अवेलेबल है, जो general application any kind of medication और इंजेक्टेबल देने के यूज में आती है।
The next is catheter tip syringe जो कि सर्जिकल और इरिगेशन में यूज़ की जाती है, फूड फीडिंग में राइल्स ट्यूब के थ्रू, और ये 100 ml तक अवेलेबल है और प्लास्टिक टाइप में आएगी। The next is oral syringe जो कि ओरल मेडिकेशन, किसी भी पेशेंट को ओरल मेडिकेशन देने में ये यूज़ की जाती है, जो कि ये भी 100 ml तक अवेलेबल है। गैस syringe जो गैस कलेक्शन और स्टोरेज यूनिट के लिए यूज़ की जाती है, जो 100 ml तक अवेलेबल होती है। Then eccentric tip syringe जो 50 टू 60 ml तक अवेलेबल है, जो सरफेस डिलीवरी करना हो किसी भी नियर दी स्किन, उस टाइम में ये इस syringe का यूज़ किया जाता है। I hope you like my lecture और we will continue next with the new topic.